अरे बड़े लड़ैया महोबे वाले जिनकी मार सही ना जाए।
एक हमारे दो मर जावे
हाँ।
हाँ,
तीसर जाए भड़ाका खाए।
देखिए भाई ये
दसहर पुरवा ग्राम था जहाँ बसे परमार। उनके दो वीर थे ऊदल और मलखान।
दोस्तों स्वागत है द महोबा में और आज हम आपको दिखाएंगे आठ नौ सौ साल वीर आल्हा ऊदल के ज़माने का जो है हमको कुआं मिला है। हम यहाँ स्थानीय देख सकते हैं, वहाँ पहले आपको दिखाऊं जो कि वो यहाँ पे जो हमने कहा था मठ या मंदिर जो हमको आपको दिखाया था। उसके बाद हम आपको दिखा रहे हैं, ये देखिए चंदेल कालीन जो है पत्थर यहाँ पे रखे हुए हैं। ये इसी से आप यहाँ पे पहचान सकते हैं, यहाँ की ईंटें देख सकते हैं कितनी पुरानी ईंटें जो है आठ नौ सौ साल पुरानी, और इसकी गहराई जो है नहीं नापी जा सकती, बहुत ज़्यादा गहरा हुआ है। और देख सकते हैं इसके चारों तरफ चंदेल कानी पत्थर की ये चबूतरे टाइप का बना हुआ है। और ये बीच खेतों में, बीच खेतों में यहाँ पे जो है बहुत ऐतिहासिक गांव है, यहाँ पे बहुत इतिहास से जुड़ा गांव है ये। यहाँ पे बहुत चीज़ें जो है इतिहास से जुड़ी हों। हमारे साथ एक स्थानीय व्यक्ति, हम उनसे जानकारी लेंगे। भाई आपका नाम?
मोहित रिछारिया।
ये हमारे साथ मोहित रिछारिया जी हैं जो कि यहाँ के स्थानीय हैं, इसके बारे में थोड़ा बहुत जानकारी देंगे। ये लगभग कितने साल पुराना है?
ये इसकी कोई मतलब समय नहीं बता सकता, लेकिन हमारे जो पूर्वज थे वो भी बताते रहे कि बहुत पुराना आल्हा ऊदल के ज़माने का है।
अच्छा हाँ, तो ये आल्हा ऊदल का जो है इनके पूर्वज के पूर्वज जो थे उनके ज़माने से भी मतलब आठ नौ सौ साल जो है बारहवीं शताब्दी का ये जो है कुआं है।
हाँ, इतना है।
इसकी बनावट भी है वो दिख रही है इस टाइप की, और ये ईंट वगैरह जो है सारी ऐसे ही दिख रही है कि पहले के हैं, क्योंकि ये अभी जो है ईंट का साइज कुछ और है और पहले की जो ईंट थी वो कुछ और है।
सुनते जा रहे हैं।
तो देखिए ये देखने लायक ये है कि इसकी गहराई का कोई महत्व तो नहीं है कि कितनी गहराई है। ये हमारे भाई बता रहे हैं कि यहाँ पे
यहाँ पे आल्हा ऊदल के घोड़ा आया करते थे, तो जब पानी आने पिलाने के लिए यहाँ चिरई भी बनी थी।
जो जो चिरई चाय टाइप की बोलते चबूतरा टाइप का जो हौदी टाइप की है वो यहाँ बनी हुई थी, जो यहाँ पे है जो टूट गई, यहीं से पानी निकालते थे, यहाँ पे बनी थी वो।
हाँ हाँ, हौदी बनी थी तो वो टूट गई है। हम्म।
तो यहाँ पे बनी थी। जो वीर आल्हा ऊदल के थे, वीर आल्हा ऊदल जो थे वो यहाँ पे जो युद्ध करने के बाद, यहाँ जंगल में शिकार करने के बाद जो उनके घुड़सवार उनको जो प्यास लगती थी वो यहाँ से उन्हीं का जो है ये कुआं है, उन्हीं की सदी का ये कुआं है। और वही यहाँ से पानी अपने घोड़ों को, जो भी हाथी घोड़ा सवार थी उनकी, वो सबको पिला।
वो यहाँ से पिलाते थे।
हाँ,
और जैसे जो भी उनके साथ में सेना आती थी वो सब यहाँ नहाते थे और पानी पीते थे,
नहाना उनका जो है यहाँ पे स्नान उनके यहीं होते थे।
रुकते थे यहीं पे मढ़ में।
यहीं पे जो है मठ बना है वहाँ पे उनका ठहराव था, वहीं पे उनकी जो है देख सकते हैं आप, मठ भी देख सकते हैं उसी टाइप का बना है। जो हम मीटिंग टाइप की लगी रहती थी कि मठ से ही उनकी जो है रणनीति बनती थी कहाँ कैसा युद्ध के बारे में। और यहाँ पे ये जो कुआँ है आठ नौ सौ साल पुराना कुआँ है और देख सकते हैं यहाँ पे ये जो है हर पत्थर इतने बड़े बड़े पिलर पड़े हैं, ये उसी टाइप के दिख रहे हैं जो कि चंदेल कालीन है वीर आल्हा ऊदल के। और ये व्यक्ति जो आ, इस कुएं के बारे में आपको मतलब ये बताते तो होंगे कि ये किसी मतलब ये जो गिर गए हैं, ये पहले तो एक एक व्यक्ति बताते हैं कि इतने बलवान होते थे वीर आल्हा ऊदल कि एक एक ही एक ही एक व्यक्तियों का ये जो पिलर इतने बड़े बड़े पत्थर रखे हुए हैं, ये एक एक व्यक्ति का ही उठाया हुआ है।
हाँ एक एक लोग उठा लेते थे। रखा हुआ है। आराम से रखते थे वो।
तो और भी यहाँ के जो है गांव के जो बुजुर्ग लोग हैं, सीनियर लोग हैं, वो यहाँ पे हम आपको स्थानीय लोग हैं उनसे थोड़ी बहुत वीर आल्हा ऊदल के बारे में जो जानकारी देंगे। तो चलते हैं, आपको दिखाते हैं आगे। तो दोस्तों हम आ चुके हैं जो स्थानीय लोग, यहाँ हम आए थे गांव सालट के जो स्थानीय लोग हैं, अब उनसे थोड़ी बहुत वीर आल्हा ऊदल की जानकारी लेंगे। और यहाँ पे बताते हैं कि कुएं बताते हैं कुछ और तालाब कुछ बताते हैं। वो कितने कुएं थे?
52 कुएं 84 तालाब।
तो देखिए बावन कुएं चौरासी तालाब, यानी वो जो बावन कुएं चौरासी तालाब, वो कुछ तालाब यहाँ पे हैं जो बुंदेलखंड क्षेत्र है पूरा, वो हर जगह तो यहाँ पे सारे कुएं तो होंगे नहीं।
हम्म। हाँ। हाँ।
यहाँ पे जो है
हाँ, यहीं सालट में सारे
सारे सारे देखिए भाई, ये देख सोचने वाली बात है कि जो है इतने सारे कुएं तालाब जो है इसी गांव में है।
सरकारी सारी। हाँ। हाँ, इसी गांव के थे वो।
तो ये हाँ, वो हमने देखा काफ़ी तालाब तो यहाँ से वहाँ, वहाँ से काफ़ी तालाब जो हैं।
हाँ।
और आप वीर आल्हा ऊदल के बारे में कुछ और जानकारी दीजिए हमें। उनका सुना है, आला सुना है, कुछ आला आपको आता हो तो है।
हाँ। दशहर पुरवा ग्राम था जहाँ बसे परमाल, उनके दो वीर थे ऊदल और मलखान।
हैं?
अरे बड़े लड़ैया महोबे वाले जिनकी मार सही ना जाए।
एक हमारे दो मर जावे
हाँ।
हाँ,
तीसर जाए भड़ाका खाए।
देखिए भाई, ये होता है मतलब कंपटीशन की तरह होता है। ये जो है वहाँ पे आप जाएंगे देखेंगे तो कंपटीशन की तौर पे ही होता है, क्योंकि यहाँ पे वहाँ पे मंच हमने देखा है, वहाँ पे ये स्थानीय इसको पुरस्कार भी रखा जाता है अपने आला मंच पे जो कीरत सागर पे महोबा में होता है। ये वीर आल्हा ऊदल का जो गान होता है, ये आम गान नहीं होता है, हर किसी के बस की गाना नहीं होता है भाई। ये बहुत मुश्किल और ये स्थानीय लोग पुराने लोग जो है उन्हीं को अच्छे से आता है। तो बन, बने रहिए वीडियो में। तो ऐसे ही आपको इंटरेस्टिंग वीडियो और हो सकता है हम सालट को पूरा कवर करके आपको दिखाएंगे। यहाँ के जो ताल हैं और जो कुएं हैं, हो सकता है हम आपको वो भी कवर करके दिखाएंगे, क्योंकि हमने इस गांव में सुबह से आए हुए हैं, पूरा देखा है। बहुत अच्छे यहाँ के प्रशासनिक लोग हैं, यहाँ के गांव के लोग भी बहुत अच्छे हैं और यहाँ पे ऐतिहासिक धरोहर बहुत चीज़ है।
आप आएंगे पूरे दिन घूमेंगे तो हमारा कह- कहने का मतलब ये है आप आइए ज़रूर और ये मठ देखिए या मंदिर जो भी है और वहाँ किला है यहाँ पे गुफा भी है और ये या ये सब गांव जो है पहाड़ क्षेत्र के बीच में गांव है। ये महोबा से करीबन 10 से 15 किलोमीटर की दूरी पर है। तो अब हम लेते हैं आपसे विदा। तो the महोबा में आपका इतना ही है और।